अब यहाँ पे इन कैंपर बंदों की ये बात सुनने के बाद ना मैं कसम खा लेता हूँ कि चाहे कुछ भी हो जाए, इन्हें पहले बगैर मैं कहीं नहीं जाने वाला यहाँ से।
Always winning and I'm so sick of class, always feeling like I'm in my mistakes, never pass.
तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome और स्वागत है आपका एक बहुत ही ज्यादा बहुत ही ज्यादा गलत सीन से भरे पड़े PUBG the mobile game play video में। और देखो यार, आपने कई बार देखा होगा प्लेन में भैया चिल्लाते रहते हैं लोग कि यार इधर आ जाओ तुम्हारी पेटी बना देंगे, लेकिन हमारे साथ जो होता है वो बहुत ही अलग होता है। तीन चार कैंपर लोग हमको चैलेंज दे देते हैं बिल्कुल। अब ये बाइसियन जैसी गन यार मेरे को बिल्कुल पसंद नहीं है, लेकिन देखो निहत्ता और नंगा होने से बढ़िया यार बाइसियन हो हाथ में। तो बाइसियन से यहाँ पे तीन तीन बंदे इसी घर पे घुसे पड़े होते हैं, तीनों की पेटी बन चुकी है। धैड़ पैड़ नॉक करता हूँ, उसके बाद जो भी ऊपर बची कुची लूट होती है उसे उठाता हूँ और बाकी बंदे हमारे घर पे रस कर देते हैं, बिल्डिंग में रस कर देते हैं। और यहाँ पे यार मैं आराम से बॉट को पेल रहा था, न जाने इन दोनों बंदों को क्या ही जोश चढ़ता है, ये बॉट के साथ साथ पीछे आ जाते हैं और मेरे को पेलने लग जाते हैं। खैर इनका एक बंदा पेल दिया, एक बंदा सीढ़ियों पे है। और देखते देखते इन जोशीले बंदों की भी पेटी बन जाती है। मैं सही में बता रहा हूँ यार, मुझे लगा बॉट के पीछे एक और बॉट आ रहा होगा। अब वो बॉट तो कद्दू नहीं होते, दो दो बंदे आ जाते हैं और जैसे तैसे मैं यहाँ जिंदा हूँ। तो इनकी पेटी बनाई, इन्हें लूटना चालू करता हूँ और उतने में ही इनका दोस्त बदला लेने इसी घर पे आ जाता है। लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं यू डिक्शनरी ऐप की, जिसकी मदद से अगर आपकी अंग्रेजी सस्ती है तो आप उसे महंगी बना सकते हैं। और इसकी सबसे बढ़िया बात है मैजिक ट्रांसलेट, जिसकी मदद से आप कोई भी भाषा को किसी भी भाषा में बदल सकते हैं। जैसे कि आपका दोस्त कुछ ज़्यादा ही चौड़ में आके अंग्रेजी में मैसेज कर रहा है तो आप मैजिक ट्रांसलेट की मदद से उसे हिंदी या फिर कोई भी लैंग्वेज में ट्रांसलेट कर सकते हैं। और आप भी चौड़ चौड़ में उसे अगर अंग्रेजी में मैसेज करते हो लेकिन आपको डर लग रहा होता है कि यार कहीं आपका ग्रामर खराब ना हो, नहीं तो बेइज्जती हो जाएगी, तो आप अपने मैसेज का ग्रामर भी चेक कर सकते हो ग्रामर फीचर की मदद से, और जो भी गलतियां होंगी ये सब कुछ सही कर देगा। तो यार इस खतरनाक ऐप को ट्राई करना मत भूलना, इस ऐप की लिंक डिस्क्रिप्शन में होगी, बिल्कुल टॉप में। जाओ यार अपनी अंग्रेजी भी महंगी बनाओ।
और यार इतना खतरनाक प्री फायर देता ये बंदा कि क्या ही बताऊं, सारी की सारी गोली दीवारों पे पेल देता है ये। और जब तक अंदर आता है यार मेरे ख्याल से गोली खत्म होने वाली थी। खैर जो भी हो, इनका एक और जोशीला दोस्त ठिल चुका है यहाँ पे यार, लेकिन एक बंदा अभी भी बाकी है इस टीम का और यही दीवार पे खड़े हैं हमारे भाई, तो हम भी भगते हैं आगे। और आखिरकार जाके ये जोशीली स्क्वाड खत्म हो जाती है। भैया हर एक बंदा इस स्क्वाड का पूरे जोश में था, लेकिन यार मैं आलस आलस में कवर ले लेके खेलता हूं और चारों की पेटी बन जाती है। अब इन्हें पेलने के बाद मुझे लगता है यार देखो ज्यादातर बंदे आते नहीं है हॉट ड्रॉप पे, लेकिन जब से सीजन खत्म होने का आया है हर एक स्क्वाड पहुंची होती है यहाँ पे, इसलिए और बंदे जिंदा है अभी। अब ये पबजी में यार ज्यादातर बंदे ठीपी भी लेके देखते हैं, लेकिन हमारे ये भाई पूरा का पूरा स्कोप खोल के इधर की तरफ देख रहे होते हैं। तो मैं धड़ पेड़ उस बंदे को नॉक करता हूं और यार उस घर पे रस करने की बहुत जोर से खुजली मची थी। लेकिन सीन क्या होता है, इसी बिल्डिंग में जिसमें हम पहले बैठे हुए थे, यहां से एक बंदे के फुट स्टेप आते हैं और एक के बाद दोबारा आता नहीं जिंदगी में फुट स्टेप। इसका मतलब यार भाई ने कैंप लगा दिया है, वो भी खतरनाक वाला।
भाई मैं क्राउच दबा रहा हूँ ये।
देखो ये चीज मैं जिंदगी में कभी नहीं समझ पाऊंगा, अगर बंदों को कैंप ही करना है तो यार क्यों, क्या जरूरत है ऐसी जगहों पे आने की। और मेरे को नहीं पता आपको आवाज आ रही है कि नहीं, लेकिन यार जोर शोर से मेरे यहाँ पे बारिश होने लग गई है। खैर इस कैंपर बंदे की तो पेटी बना दी, खतरनाक था ये बंदा। अब बाकी टीममेट्स की बारी, और इसके यार बाकी टीममेट लोग बिल्कुल उसी की तरह नहीं होते हैं। एक बंदा नीचे चौड़ पे रस करता है, लेकिन यार यहीं पे मैं ठीपी पी लेके खड़ा था तो भाई को भगते भगते पेल देता हूं और बंदा बचने के लिए पीछे जाने की कोशिश कर रहा है।
भाई तीन राउंड।
अब हमारे भाई पीछे की तरफ तो भगते, लेकिन यार उनके मुंह के सामने दरवाजा बंद कर रखा होता है तो कोई भी नहीं आता उसे बचाने। अब मुझे इसके टीममेट के फुट स्टेप आते हैं और वो जो सामने कमरा है ना वहीं पे छुप के बैठा है ये बंदा, तो मैं नेट खींच के फेंक देता हूं अंदर।
और इस टीम का एक आखिरी बंदा बाकी होता है जो ओपन में बॉटों की पेटी बना रहा होता है। और यही होता है यार जब आप बेचारे बॉटों पे अंधा अत्याचार करते हो। पेटी बना के रख दी उसने। खैर उसकी मैंने पेटी बना दी और पेटी बना बना के मेरी तेरह किलो जाती है। अब देखो उतरते ही तेरह किल हो गई तो यार तीस किल करने की इच्छा बहुत जोर से जाग जाती है। खैर मैं रोज झोंक जा रहा होता हूं और यहाँ पहाड़ी पे गाड़ियां दिखती हैं। अब यहाँ पे मैं उस तीसरे बंदे को हलवे में नॉक कर सकता था बिल्कुल मजाक में, लेकिन भैया ये जो खुजली है ना ये पीक पाक दबाने की, इसके चक्कर में मैं 40 गोली लगाता हूँ भैया आधी गोली भी नहीं लगती उसे, और इसी के चक्कर में वो यार रिवाइव वगैरह दे देगा और स्मोक भी बना दिया इनने। तो मैं बोलता हूँ कोई नहीं यार, देखो सस्ता स्प्रे है, क्या ही कर सकते हैं, दो बंदे ऐसे ही नॉक पड़े हैं, क्यों ना घुस के पेला जाए। तो मैं धैड़ पैड़ अपनी गाड़ी में बैठता हूँ और ले चलता हूँ पहाड़ी के ऊपर। अब यहाँ पे दो बंदों की तो मैं पेटी बना देता हूँ, लेकिन यार जहां तक मेरे को पता है इनके एक आध बंदे रिवाइव हो चुके हैं, तो अब स्मोक में एडजस्ट करना पड़ेगा।
पेड़ के पीछे।
अब ये जो स्मोक में एडजस्ट मैंने किया यार, मैं पहले बिल्कुल नहीं करने वाला था। मैं सोच रहा था थोड़ा और लेफ्ट जाऊंगा फिर देख के बंदे को पेलूंगा, लेकिन यार वो बंदा अंधी गोली चलाए जा रहा है एकेएम की, तो मैं बोलता हूँ यार वो स्मोक में एडजस्ट करने की कोशिश कर रहा है तो क्यों ना मैं भी ये कोशिश करूं, और स्मोक में एडजस्ट हो भी जाता है। खैर उसी के साथ यहाँ जोर्ज की तरफ जोन बन रहा होता है और आगे दो स्क्वाड के बंदे आपस में लड़ रहे होते हैं, और यार गाड़ी इतनी होती है यहाँ पे कि क्या ही बताऊं।
लेफ्ट से आ रहा है।
और हमारे इस भाई को ये लेफ्ट राइट खेलने का बहुत ज्यादा शौक होता है। यार पहले मैं लेफ्ट भग के गया, एक तो यहाँ दो दो गाड़ी ठुकी पड़ी है। जब तक मैं लेफ्ट में पहुंचता हूँ ये यहाँ पे आता है और मेरे टीममेट की पेटी बनाने की तैयारी करता है। खैर इसको तो जैसे तैसे पेल दिया, और यार अब तैयार हो जाओ क्योंकि वो जो कैंपिंग वाला सीन मैंने बताया था ना वो बहुत जल्द होने वाला है, इसी घर में होने वाला है। और मेरे ख्याल से आप समझ गए होंगे कि कैसी कैंपिंग चल रही है यहाँ पे।
अब जब मैं यहाँ इस घर पे रस कर रहा होता हूँ यार, मैं पूरे जोश में होता हूँ, किल भी बढ़िया हो चुकी है और बंदे भी बढ़िया तरीके से मिल रहे हैं और मैं बहुत खुशी से रस कर रहा होता हूँ। लेकिन जब मैं इस घर के अंदर आता हूँ और ये चीज देखता हूँ ना यार, कसम से रोने का मन करता है। न जाने क्यों करते हैं ये लोग ऐसी हरकत।
कि नेट करके फाड़नी पड़ेगी यार कुछ भी नहीं है।
और यहाँ पे अगर मैं गलती से नोक हो जाता ना यार, मेरी सीधा यहीं पे पेटी बनती, क्योंकि मैंने चौड़ में नेड ले रखा था हाथ में। खैर अब दोबारा कोशिश करता हूं मैं। और यार जहां तक मेरे को पता है आपको नेट फटने की आवाज नहीं आई होगी। मुझे नहीं पता यार ये रिकॉर्डिंग का क्या सीन है, कभी आती है आवाज कभी नहीं आती नेट की। खैर जो भी हो, ऊपर बंदा नेट से ठिल जाता है, लेकिन यार अब मैं कुछ भी नहीं उखाड़ सकता। लेकिन जब उखाड़ेंगे ना, एक साथ उखाड़ेंगे। और यार मेरे ऐसे सीन हो रखे हैं कि मैं दूर भी बंदे नॉक कर रहा हूँ, घर के अंदर वाले बंदे भी नॉक कर रहा हूँ, लेकिन किल किसी की नहीं ले पा रहा हूँ। खैर यहाँ पे मैं थोड़ी देर और रुकता हूँ, क्या पता ये लोग रस कर दे नीचे। अब ये लोग नीचे रस तो कद्दू भी नहीं करते, लेकिन यार ये अपना माइक जरूर खोलते हैं। और यार आप खुद ही सुनो ये क्या बोलते हैं माइक में, सुनो यार।
अपनी गाड़ी पे चल के चलते हैं।
हेलो ऑल पे ऑल पे हेलो हेलो हेलो। ਓਏ ਬੋਲਦੇ ਓਏ ਆਲ ਤੇ ਬੋਲਦੇ ਆ ਓਏ। ਆ ਬੋਲੀ ਜਾਂਦੇ ਕਹਿੰਦਾ ਨੂਬੜੇ क्यों कैंप कर रहे हो?
हेलो
हेलो हेलो
अबे चल बे नुबड़ो।
हम कैंप कर रहे हैं हम कैंप कर रहे हैं तुम ऊपर आके दिखाओ।
अरे भाई अरे तू चूत।
हाँ रुक जा बेटा रुक जा। जोन आई है तुझे रुक जा। तेरी फाड़ता हूँ रुक जा।
ये तेरे भाई की लेकिन मेरी गेम रुक रही है नहीं तो मार देता।
हाँ ठीक है।
अब यहाँ पे इन कैंपर बंदों की ये बात सुनने के बाद ना मैं कसम खा लेता हूं कि चाहे कुछ भी हो जाए, इन्हें पहले बगैर मैं कहीं नहीं जाने वाला यहां से।
तुमको तुमको ये कार मारेगी तुमको ये कार वाले मारेंगे।
पेटी पेटी देखी।
हे हे। मारेंगे मारेंगे।
ਕਾਰ ਵਾਲਾ ਬਿੱਟੂ ਮਾਰ ਕੇ
देखी मैंने नेड नेड नेड।
एक मैं भी मारता एक मैं भी मारता।
अरे अरे तुम्हारा मार दिया रे। अरे तुम्हारा मार।
अरे हमने तुम्हारे बंदे मार दिए। हेलो हेलो।
ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਆਪ ਹੀ ਮਾਰਤਾ ਆਪਾਂ ਦੀ ਬਾਜੀ ਹੁਣ ਹਟ ਗਈ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਆਪ ਹੀ ਮਾਰ।
Hello hello hello.
अब जब ये गाड़ी हम पे रस करती है यार, ये लोग इतने ज़्यादा खुश होते हैं कि क्या ही बताऊं। मतलब इनकी आवाज़ में जो खुशी झलक रही थी ना, वो बहुत अलग लेवल पे थी। और इनका कोई एक बंदा यार नीचे किसी और को पेल देता है और उसे ये लगता है कि यार हम ढिल गए, लेकिन हम यहीं पे जिंदा बैठे हैं।
ਹਾਂ ਓਏ ਚਲਾ ਦੋ ਚਲਾ ਦੋ। ਠਹਿਰ ਕੇ ਚਲਾਉਣੀ ਸੀ ਯਾਰ।
अब ये लोग ऊपर बैठे बैठे फ्लेयर भी चला देते हैं, लेकिन लूटने के लिए कोई भी नहीं आएगा उस फ्लेयर को, क्योंकि यार नीचे आ गए तो हम पेटी बना देंगे इनकी।
हम्म।
ਹੂੰ ਹੂੰ ਮੇਰੇ ਵਾਲੇ ਕਮਰੇ 'ਚ ਤਾਂ ਸਿੱਟਣਗੇ। ਉਹ ਆ ਗਿਆ।
कहाँ है? Panic room.
ਆ ਬਚ ਗਿਆ ਇਹ ਵੀ ਬਚ ਗਿਆ ਆ ਗਿਆ ਸੀ ਨੇੜੇ ਥੱਲੇ।
ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਪੌੜੀਆਂ ਦੇ ਹੇਠਲੀਆਂ ਪੌੜੀਆਂ ਦੀ ਕਰਕੇ ਆਇਆ ਸੀਗਾ ਨੇੜੇ ਇੱਕ।
और इनमें से यार कुछ कुछ बंदे बिल्कुल मेरी तरह ढीठे हैं। ठीक उसी कमरे में मैंने एक और बंदा पहले नॉक किया था, वो नॉक होने के बावजूद भी एक और बंदा उनका उसी कमरे में बैठा होता है। अब मैं उसे नॉक कर देता हूँ, लेकिन यार पेटी ना बना पाया और देखते ही देखते हमारे नेट भी खत्म हो जाते हैं। लेकिन कोई दिक्कत नहीं यार, बस मैं ये चाहता हूँ कि यहाँ से जोन हट जाए एक बार।
भाई
ਓਏ ਪਹਾੜ ਤੇ ਬੰਦੇ ਆ ਗਏ ਓਏ ਉੱਚੇ ਪਹਾੜ ਤੇ। ਪਹਾੜ ਤੇ ਬੰਦੇ ਆ ਗਏ ਉੱਚੇ ਪਹਾੜ।
और इनकी बातों से मुझे ये पता चलता है कि यार पीछे जो एक पहाड़ टाइप है वहां पे बंदे आ चुके हैं और इन्हें पेलने की कोशिश कर रहे हैं वो लोग।
बार इस घर से जोन हट जा भाई।
अब देखो यार, मैं तो इधर उधर बंदे पेलने की कोशिश कर रहा होता हूँ, लेकिन हमारे भाई इंतजार कर रहे होते हैं, इंतजार कर रहे होते हैं कि यार एक बार, बस एक बार के लिए जोन इधर से हट जाए, फिर हम जो इनकी पेटी बनाएंगे बहुत अलग लेवल पे बनाएंगे। और इस बार किस्मत साथ दे जाती है। और सही बता रहा हूँ, पहली बार मुझे जिंदगी में इस बात की खुशी हुई कि यार जोन मेरे पे नहीं बना, क्योंकि अगर मेरे पे बनता तो इन पे भी बनता और ये ऊपर बैठे पड़े हैं। और देखो एक बंदा सीढ़ी में आया होता है इनका,
ਪੌੜੀਆਂ ਤੇ ਮਾੜਾ ਜਿਹਾ ਧਿਆਨ ਹੋਈ ਜਾਂਦਾ ਪੌੜੀਆਂ ਤੇ ਮਤਲਬ ਤਾਂ ਜੇ ਲੱਗਦਾ।
ਇਹ ਲੈ ਲਈ ਭਾਈ ਓਏ ਆ ਗਏ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਉੱਤੇ ਹੀ ਆ ਗਏ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਗੋਲੀ ਚਲਾਈ।
और मैं उस बंदे के बगल पे गोली चलाता हूँ यार, भाई डर जाते हैं। और मेरे ख्याल से वो बोल रहा होता है कि यार गोली आ गई अंदर की तरफ, या मैं अंदर आ गया, न जाने क्या ही सीन चल रहा है इनके। खैर जो भी हो, मैं थोड़ी देर और इंतजार करता हूँ इनका और इनकी बातों पे ध्यान दे रहा होता हूँ। और यार बंदे की बात सुनो, आप भी बोलोगे यार ये तो अलग लेवल के बंदे हैं। सुनो यार।
ਆਪਣੇ ਨਾ ਬਾਹਲਾ ਮੂਵਮੈਂਟ ਨਾ ਦਿਓ ਪਤਾ ਕਿਉਂ? ਕਈ ਵਾਰੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਨਾ ਮੂਵਮੈਂਟ ਦਿੰਦਾ ਦਿੰਦਾ ਤੇ ਖਿੜਕੀ ਚੋਂ ਥੱਲੇ ਡਿੱਗ ਪੈਂਦਾ ਹੁੰਦਾ।
ਹੂੰ ਹੂੰ।
हम्म पता है पता है।
अब यार उस भाई ने क्या बोला मैं सब कुछ तो नहीं समझ पाया, लेकिन मैंने इतना सुन लिया कि भैया मोमेंट मत दो, मूव मूवमेंट मत दो, हाँ मूवमेंट मत दो, ठीक है, ताकि फुट स्टेप ना आए या ना जाने क्या हो। अगर आपको समझ आया तो मुझे कमेंट में जरूर बताना। खैर ये लोग ऊपर कैंप करके बैठे हैं और उसके ऊपर से मोमेंट भी नहीं देना चाहते। यार मैं कैसे इनकी बेटी बनाऊं? और जो आखिरकार हम चाहते होते हैं वो आखिरकार जाके हो ही जाता है। हाँ जोन इनसे हट चुका है। अब यार इनकी जो ही पेटी बनाएंगे ना, यार मैं क्या ही बताऊं। अब देखो इन तीन चार बंदों को पेलने की जो खुशी होगी ना, वो तीस किल करने से ज्यादा खुशी होगी, और मैं मजाक भी नहीं कर रहा हूं। तो यहाँ पे मैं इंतजार कर रहा होता हूं क्योंकि यार या तो ये जोन से ठेलेंगे या तो मेरी गोलियों से, और एक चीज जरूर होनी है। तो यहाँ पे मैं इंतजार करता हूं, लेकिन उतने में ही सीन क्या होता है यार, हम ओपन में होते हैं और इधर उधर गाड़ियां आना चालू हो जाती हैं। और यार इस छत पे बैठे बंदे को यार नोक करके जो खुशी मिली ना, मैं सही में आपको बता नहीं पा रहा हूं। समझो आप घर पे बैठे हुए हो और एक शादी का कार्ड आ जाए घर पे, यार फ्री का खाना, उस लेवल की खुशी हो रही थी मुझे। और देखो यार नॉक करने से कद्दू कुछ नहीं होने वाला, इनकी तो पेटी ही बनानी पड़ेगी। और आखिरकार जाके जोन भैया आना चालू करते हैं और जोन के साथ साथ ये भी आते हैं भगते हुए।
ये आ गया आ गया।
ਬਿੱਟੂ ਘਰ ਚ ਬੰਦਾ ਮਾਰੀ ਯਾਰ।
वाह जोन से आ रहा है। लास्ट है।
ਬਾਲੇ ਹੀ ਪਏ ਆ।
उसके अंदर है। केव के अंदर है।
ਓਏ ਨੇੜ ਕਰ ਓਏ ਐਸ ਘਰ ਚ ਨੇੜ ਕਰ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਗੱਡੀ ਪਿੱਛੇ ਵੀ ਬੰਦੇ ਆ।
ਪਿਛਲੇ ਪਾਸੇ ਜਾ ਮੈਂ ਕਵਰ ਚ ਬਿੱਟੂ। ਬਿੱਟੂ ਬਿੱਟੂ ਮੈਂ ਕਵਰ ਚ ਹੈ। ਬਿੱਟੂ ਬਿੱਟੂ ਮੈਂ ਕਵਰ ਚ ਮੈਂ ਬਿੱਟੂ ਕਵਰ ਚ ਮੈਂ ਮੈਂ ਗੱਡੀ ਮੈਂ ਕਵਰ ਚ ਸੀਗਾ ਯਾਰ।
गड्डी के पीछे है ये।
ਓਏ ਰਿਵਾਈਵ ਹੋਈ ਜਾਂਦਾ ਗੱਡੀ ਮਗਰ ਉਹ ਗੱਡੀ ਮਗਰ ਓਹੋ।
कोई नहीं कोई नहीं। हाँ अबे हट हट जाओ गड्डी में बोल रहा है तुझे गाड़ी में बोल रहा है तेरी गाड़ी में बोल रहा है ये गाड़ी में।
अब देखो एक आखिरी बंदा बाकी है और जो बंदे घरों पे कैंप कर रहे थे वो ओपन में क्या करेंगे। और जहां तक मेरे को पता है इन भाई लोगों का एक ही नारा था, जहां पे भी जाओ कैंप बिछाओ, ठीक है, मतलब घर पे बैठे हैं वहां पे कैंप बिछा रखा है। उसके ऊपर से जब बाहर पे आए ये नहीं कि कहीं ठीपी पी ले लूं, बंदे ने लेट के कैंप बिछा दिया, सांप बन चुका था।
और अगर आप इनकी आवाज पे ध्यान दोगे तो यार जब ये घर पे थे क्या ही आवाज थी भाई, आवाज में चौड़ दिखाई दे रही थी कि हम्म हम ही हैं यहाँ के। लेकिन यार जैसे ही ये लोग ओपन में आए यार आवाज बिल्कुल फीकी टाइप पड़ गई, धीरे से बोलने लगा बंदा। और मेरे को लगता है इनको पता नहीं था कि इन लोगों का माइक भी ऑल पे है, क्योंकि इनकी सारी बातें हमें अच्छे से सुनाई दे रही थी। खैर ये सारे के सारे कैंपर हिल जाते हैं और जो कसम मैं खा के बैठा था वो पूरी हो जाती है। और आखिरकार मैं चैन से जा सकता हूं बाकी सांपों को पेलने। सांप ही बने हैं सारे।
सांप है ना। आखिरी वाला कहाँ है? और ओपन से भाग के आ रहा है, भाग के आ रहा है ओपन से।
अब यहाँ पे वन वर्सेस वन चल रहा है कतई, और उसके ऊपर से उस सांप ने गिल्ली सूट भी पहना है। और यार मानो या ना मानो गिल्ली सूट वाले बंदों को ढूंढने में ना दिक्कत काफी ज्यादा बढ़ जाती है। तो मैं क्या करता हूँ, स्मोक वगैरह बनाता हूँ, ये पेटी लूटता हूँ, देखता हूँ इसमें लूट क्या पड़ी है। वैसे मेरे को जरूरत थी नहीं लूट की, लेकिन फिर भी लूट लेता हूँ। खैर मेरे को नेड वगैरह मिल जाते हैं और मैं दे दबादब नेड आगे की तरफ फेंकना चालू करता हूँ।
नेट आ गया तेरे सामने। एक और आया।
अब देखो यार मैंने कई सांपों को खड़े खड़े मारा है। आज मैं सोचता हूँ क्यों ना सांप को सांप की तरह डस के देखा जाए, देखते क्या सीन होंगे। और आगे कहीं लेटा ये सांप। और यहाँ पे तुम्हारा भाई सांप के ठीक मुंह के सामने सांप बनता है और उसी सांप को डस लेता है। बहुत ही गलत यार, वो सांप भी बोल रहा होगा यार ये तो मेरे से भी खतरनाक सांप निकला। तो बस भाई लोग यार आज के वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। देखो यार जाते जाते वो कैंपर बंदों को पेलने के लिए लाइक पेलना मत भूलना यार, बिल्कुल ठोका पीटी करके नीला टैप कर दो। और जैसा कि मैंने बोला ही था यार, अगर आप कैंपिंग ही करते रहोगे तो जब कैंपिंग नहीं कर पाओगे ना तब बहुत गलत सीन होंगे आपके साथ, जैसा कि उनके साथ हुआ। जो ने धोखा दे दिया, भगते हुए आए वो बेवकूफों की तरह, और मैंने तीनों की पेटी बना दी। और सही बता रहा हूं, वो तीन पेटियां जो बनाई ना, वो इस तीस किल जो मैंने की है उसके बिल्कुल बराबर है। मजा टैप आ गया। तो बस भाई लोग यार आज के वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। अगर आप यहाँ पे नए हो तो यार करो सब्सक्राइब और भी ऐसे गलत सीन, गलत पंगे और सस्ती कमेंट्री के लिए। तो कल मिलते हैं यार, बाय बाय।